हरिओम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम बच्चों। तो कैसे हैं आप सभी? मैं पीयूष शर्मा आप सभी का वापस स्वागत करता हूं हमारे चैनल EduMantra में, जहां पे हम कर रहे हैं स्वैग से मैथ्स की सीरीज, जिसमें हम लोगों ने शुरू किया था चैप्टर नंबर सिस्टम। हम लोग ऑलरेडी दो एक्सरसाइज कवर कर चुके हैं, आज हम करने वाले हैं Exercise 1.3। तो शुरुआत में इस चैप्टर में हमको समझना है decimal expansion of real numbers, तो वो हम लोग स्टार्टिंग में कवर करेंगे, उसका Introduction. उसके बाद में हम लोग सॉल्व करेंगे उसके बाद हम लोग सॉल्व करेंगे Exercise 1.3 पूरा, और इन दी एंड हम लोग देखेंगे द स्टोरी ऑफ जीरो। तो डेफिनेटली बने रहिए पूरे वीडियो के साथ में, ताकि आप ये एक्सरसाइज पूरी तरीके से समझ सकें। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा Introduction, और Introduction में हमको क्या देखना है, हमको देखना है decimal expansion of real numbers. ठीक है, तो रियल नंबर्स में हमारे rational numbers and irrational numbers, इन दोनों नंबर्स के डेसिमल एक्सपेंशन किस तरीके के होते हैं वो हमको देखना है। तो वो चीज़ समझने के लिए पहले मैं आपको तीन एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ, जो कि आपके NCERT टेक्स्ट बुक से ही मैंने लिया है, तो आप कभी भी जाके उसको रेफर कर सकते हैं। ठीक है, तो जो तीन एग्जाम्पल्स हैं वो तीन डिविजन्स हैं एक्चुअली। तो क्या है, 10 को 3 से डिवाइड किया है, देन 7 को 8 से डिवाइड किया गया है, एंड देन 1 को 7 से डिवाइड किया गया है। तो ये हमारे तीन जो डिविजन्स हैं, इनको देखते हुए हम समझेंगे कि वो जो different type of decimal expansion forms हैं वो कैसे हैं। ठीक है, तो जो पहला एग्जाम्पल है हमारा 10 डिवाइडेड बाय 3। यहाँ पे मैं क्या देख रहा हूँ कि एंड तक रिमाइंडर हमारा क्या है, 1 है। क्वोशंट किस तरीके का आ रहा है, 3.33333 एंड सो ऑन। वो जो नंबर है वो रिपीट किए जा रहा है अपने आप को, और वो रिपीट क्यों किए जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे डिवीजन कंप्लीट नहीं हो रहा है, रिमाइंडर जीरो नहीं आ रहा है। डिवीजन कंप्लीट कब होता है, जब हमारा डिवीजन करने पे in the end remainder zero आ जाए, जो कि हमारा सेकंड जो एग्जांपल है उसमें है। जहाँ जब हम लोग 7 को 8 से डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे रिमाइंडर हमको 0 मिल जाता है, जहाँ पर क्वोशंट का वैल्यू क्या आता है, 0.875 है ना, और वहाँ पे वो खत्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमको रिमाइंडर 0 मिल चुका है and this is a complete division. Third example में देखते हैं, यहाँ पे देखिए 1 को 7 से डिवाइड किया गया है और यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि रिमाइंडर 0 नहीं आ रहा है इन दी एंड। ठीक है, और यहाँ पर हमारा क्वोशंट क्या मिलता है, 0.142857। ठीक है, तो ये तीनों केसेस में देखो हमको क्या देखने मिलता है। पहले केस में डिवाइजर हमारा 3 था और हमको रिमाइंडर क्या आ रहा था, बार बार 1 आ रहा था। ठीक है, रिपीटिंगली रिमाइंडर हमेशा 1 आ रहा था। उसके बाद में सेकंड एग्जाम्पल में डिवाइजर हमारा 8 था और रिमाइंडर हमको क्या आया, 6 4 0, 0 आते ही हमारा डिवीजन कंप्लीट हो गया। सो क्वोशंट कैसा है, वो एक फिक्स नंबर है। ठीक है, वहां पे हमको डॉट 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 वो देखने नहीं मिल रहा। थर्ड एग्जाम्पल में देखते हैं, डिवाइजर था हमारा 7 और हमको रिमाइंडर्स क्या आ रहे थे, 3 2 6 4 5 1। ठीक है, और हम लोग ने स्टार्ट किससे किया था, 1 से किया था। देखिए दोनों केस में यहाँ पर 10 था, वापस टेन टेन, तो ये चीज़ें क्या हो रही है, रिपीट हो रही हैं। तो यहाँ पर रिमाइंडर सेम ही बार बार रिपीट हो रहा है। और यहाँ पर क्या है, हम लोगों ने स्टार्ट वन से किया था और इन दी एंड वापस हमको वन आ गया। इसका मतलब क्या है, अगर हम लोग यहाँ से इसको वापस डिवाइड करना स्टार्ट किया तो यही सेम स्टेप्स वापस रिपीट होंगे। इसका मतलब जो सेम नंबर ऑफ रिमाइंडर्स है वो वापस रिपीट होंगे। ओके, तो अब जो हमको यहाँ पे डिवीजन का रिजल्ट मिलता है, जो यहाँ पे था three point three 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 and so on, उसको हम लोग एक और तरीके से लिख सकते हैं, दैट इज हम इसको लिख सकते हैं थ्री पॉइंट थ्री बार। ये बार यहाँ पे क्या सिंबलाइज कर रहा है कि वो जो डिजिट है, वो जो स्ट्रिंग है, वो बार बार रिपीट हो रही है। इस केस में सिर्फ थ्री ही लगातार रिपीट हो रहा है, तो हम लोग सिर्फ थ्री के ऊपर बार बनाएंगे। सेकेंड एग्जाम्पल में हमारा जो नंबर था वो वहां पर रिमाइंडर्स रिपीट नहीं हो रहे थे क्योंकि हमको इन दी एंड जीरो मिल चुका था रिमाइंडर। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, हमारा जो आंसर वो सिंपल है zero point eight seven five. तो ऐसे टाइप के जो क्वेश्चन जहाँ रिजल्ट्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, टर्मिनेटिंग नंबर। ठीक है, ये नंबर टर्मिनेट हो चुका है। मैं बता सकता हूँ कि डेसिमल पॉइंट के बाद में कितने डिजिट्स हैं, कितने हैं, टोटल थ्री है, है ना। डेसिमल पॉइंट के बाद में टोटल तीन डिजिट्स हैं। यहाँ पर मैं नहीं बता सकता, वो कंटिन्यूसली बढ़ते जा रहा है। इस केस में देखिए हमारे पास क्या है, zero point one four two eight five seven. ये हमारी वो स्ट्रिंग है जो लगातार रिपीट होने वाली है। ठीक है, तो मैं इस पूरे स्ट्रिंग के ऊपर क्या बना दूंगा, एक बार बना दूंगा। ठीक है, इससे क्या सिंबलाइज हो रहा है कि इसके बाद में यही सेट ऑफ स्ट्रिंग वापस रिपीट होगी, उसके बाद में वापस रिपीट होगी एंड सो ऑन, वो कभी एंड नहीं होगा। ठीक है, तो वो बार यही चीज सिंबलाइज करता है। तो यहाँ पे हमको ये दो चीज देखने मिली कि या तो डिवीजन करने पे रिमाइंडर आ जाता है और नंबर टर्मिनेट हो जाता है, या तो क्या होता है रिमाइंडर कभी भी जीरो नहीं आता और उसके उस केस में क्या होता है हमारा नंबर टर्मिनेट नहीं होता, वो इट कीप्स ऑन गोइंग। पर उस केस में क्या होता है हमारा जो नंबर होता है it keeps on recurring as well. ठीक है, same set of numbers repeat होते हैं after some set of interval. ठीक है, फर्स्ट केस में क्या था, एक ही नंबर बार बार रिपीट हो रहा था, और यहाँ पे ये जो थर्ड एग्जांपल है उसमें क्या था, टोटल छह डिजिट्स हैं जो कि पॉइंट के बाद में बार बार रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, तो ये था हमारा पहला ऑब्जर्वेशन। सेकंड ऑब्जर्वेशन क्या है कि जो हमारा डिवाइजर होता है, फर्स्ट केस में थ्री था, सेकंड केस में एट था और थर्ड केस में सेवन था। ठीक है, तो जो हम लोग को वो जो स्ट्रिंग मिलती है जो बार बार रिपीट हो रही है वो कभी भी हमारे डिवाइजर से बड़ी नहीं होगी। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ कितने हैं टोटल, one two three four five six. ठीक है, हमारा डिवाइजर इस केस में क्या था, सेवन। तो जब भी हमारा डिवाइजर सेवन है तो डिवीजन करने पे वो जो रिपीटिंग स्ट्रिंग होती है वो कभी भी सिक्स से ज़्यादा नहीं हो सकती। तो जो maximum length of the string कितनी होती है वो होती है सिक्स मैक्सिमम। ठीक है, उससे कम भी हो सकती है पर उससे ज़्यादा नहीं हो सकती। ठीक है, तो ये थे हमारे दो ऑब्जर्वेशंस। अब हम लोग इसके बेसिस पे आगे की चीज़ें समझते हैं।
तो देखिए Case 1 क्या है, जहां पर रिमाइंडर हमको जीरो आ जाता है, तो ऐसे नंबर्स को हम क्या बोलते हैं, हम इनको बोलते हैं terminating numbers. Okay, case 2 देखते हैं जहां पर रिमाइंडर कभी भी जीरो नहीं आता, ठीक है, तो उस केस में वो जो नंबर होता है वो किस तरीके के होते हैं, वो होते हैं नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग, जो कि हमारा एग्जाम्पल 1 एंड एग्जाम्पल 2 था। अब ये जो तीनों ही नंबर है हम इनको पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं ना, ten upon three, seven upon eight and one upon seven. तो जिन भी नंबर्स को हम लोग पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, रैशनल नंबर्स। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो दोनों केस है या जो तीनों एग्जाम्पल्स है ये कौन से नंबर्स हैं, ये है हमारे रैशनल नंबर्स। ठीक है, पर रैशनल नंबर्स के विपरीत यहाँ पर जो इररैशनल नंबर्स होते हैं उनका Decimal Expansion किस तरीके का होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। वो होता है non terminating as well as non recurring. ठीक है, तो इस केस में क्या होता है, इररैशनल नंबर्स के केस में वो जो नंबर होता है वो डेफिनेटली कभी भी एंड नहीं होगा, वो चलता रहेगा। डेसिमल पॉइंट के बाद में जो नंबर्स हमको मिलने वाले हैं वो चलता रहेगा, कोई ना कोई नया नंबर हमको मिलता रहेगा। ठीक है, और साथ ही साथ वो नॉन रिकरिंग होगा, उसमें कोई भी पर्टिकुलर स्ट्रिंग बार बार रिपीट नहीं होगी, एकदम रैंडम नंबर्स होंगे। ठीक है, इसका एक एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग, रूट टू। रूट टू हम लोग ने पिछले एक्सरसाइज में देखा था कि root two is an irrational number. तो जब हम लोग रूट टू का वैल्यू निकालते हैं बाय लॉन्ग डिवीजन, जो आपने क्लास 8 में किया है, तो उस केस में हमको क्या मिलता है, one point four one four and so on, हमको आगे क्या मिलते हैं, डिजिट्स मिलते रहेंगे। ठीक है, सो ये है हमारे Decimal Expansion Of Real Numbers. Irrational numbers का Decimal Expansion दो तरीके का होता है, या तो वो होता है टर्मिनेटिंग, ठीक है, रिमाइंडर अगर जीरो आ जाता है तो वो नंबर टर्मिनेटिंग हो जाता है, और अगर वो टर्मिनेटिंग नहीं है तो वो किस तरीके का होता है, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिकरिंग। ठीक है, वो जो नंबर होते हैं बार बार रिपीट होते हैं। In the case of irrational numbers वो कैसे होते हैं, वो ना ही टर्मिनेट होते हैं और ना ही रिपीट होते हैं, ना ही रिकर होते हैं। ठीक है, सो ये थे हमारे Decimal Expansion of rational numbers and irrational numbers. So with this हमारा जो Introduction वाला पार्ट था वो खत्म हो चुका है। आई होप आपको सारी जो बेसिक्स चीजें हैं वो समझ में आ गई हैं। अब हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारा exercise. So here goes the first question. Okay, तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है वो कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। Write the following in decimal form and say what kind of decimal expansion each has. यहाँ पे हमको कुछ नंबर्स दिए गए हैं फ्रैक्शनल फॉर्म में, और यहाँ पर हमको क्या करना है, उसको कन्वर्ट करना है इनटू डेसिमल फॉर्म, और ये बताना है कि वो उसका Decimal Expansion किस तरीके का है, किस फॉर्म का है। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं विद आवर फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, the first question is 36 upon 100। ठीक है, तो यहाँ पे बेसिक से हम लोग क्या करेंगे, वी विल डिवाइड इट।
Okay, so 36 is smaller than 100, तो हम क्या करेंगे, 0 पॉइंट यहाँ ले लेंगे, हंड्रेड जीरो ज़ा जीरो, थर्टी सिक्स नीचे आ जाएगा। अब हम लोग ऊपर पॉइंट ले चुके हैं तो यहाँ पे एक जीरो ऐड कर देंगे। ओके, तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, हंड्रेड थ्री ज़ा थ्री हंड्रेड, ये हो जाएगा, नीचे सिक्सटी आ जाएगा। ठीक है, अब क्योंकि पॉइंट ऑलरेडी ले चुके हैं यहाँ पे एक और जीरो ऐड करना पड़ेगा, तो यहाँ पे हंड्रेड सिक्स ज़ा सिक्स हंड्रेड, हमको जीरो मिल गया। जब रिमाइंडर हमको जीरो मिल जाता है, इसका मतलब क्या होता है कि वो जो नंबर होता है वो टर्मिनेटिंग होता है, इट इज 0.36। ओके, तो ये नंबर हमको मिल चुका है। 36 डिवाइड बाय 100 क्या होगा, 0.36। बेसिक डिवीजन से भी आपको बता दिया, और नहीं तो जनरली भी अगर हम लोग करें तो अगर डिवाइड बाय 100 करना है तो यहाँ पे कितने जीरोज हैं, दो जीरो। तो हम लोग बेसिकली बेसिकली क्या करते हैं, वो जो पॉइंट होता है उसको शिफ्ट कर देते हैं। तो जो पॉइंट यहाँ था उसको, क्योंकि यहाँ पे दो जीरोस है तो दो पॉइंट लेफ्ट में शिफ्ट करेंगे, तो वन एंड टू, तो यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा एंड जीरो, तो वही मिलता है हमको 0.36। ये डायरेक्टली कर सकते हैं। बाकी आपको डिवीजन से मैंने ये करके बता दिया कि रिमाइंडर जब जीरो आएगा तो वो जो नंबर है वो डेफिनेटली टर्मिनेटिंग होने वाला है। So in the first case हमारा क्या है, जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है इसका क्या है, टर्मिनेटिंग Decimal Expansion है फर्स्ट वाले नंबर का। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या है। क्वेश्चन नंबर टू में हमको दिया है जो फ्रैक्शन है हमारा वो है वन अपॉन इलेवन। ठीक है, तो यहाँ पे हम वापस क्या करेंगे, वापस से हम डिवीजन करेंगे, तो ये हो जाएगा वन अपॉन इलेवन। तो यहाँ पे वन हमारा इलेवन से छोटा है तो हम क्या करेंगे, इलेवन जीरो ज़ा जीरो, वन आ जाएगा नीचे, पॉइंट यहाँ लगाएंगे, यहाँ पे एक जीरो आ जाएगा। वापस से इलेवन जीरो ज़ा जीरो, क्योंकि टेन भी इलेवन से छोटा है, ये आ जाएगा नीचे, एक और जीरो लगाना पड़ेगा। नाउ इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन, रिमाइंडर आ गया वन। अब आप देख रहे हैं जो नंबर हमको यहाँ पे प्रेजेंट था वही नंबर अब हमको रिमाइंडर में वापस आ गया है। इसका मतलब क्या है, अब यही जो लूप है ये बार बार चलने वाली है। ठीक है, तो ये जो हमको जीरो नाइन मिला, this is going to repeat again and again. ठीक है, तो मतलब zero point zero nine zero nine zero nine zero nine इस तरीके से वो चलता रहेगा। तो यहाँ पे हम क्या लगाते हैं, dot dot dot. Okay, so one upon eleven का वैल्यू हमको क्या मिलता है, जीरो पॉइंट, अब यहाँ पे जीरो नाइन क्योंकि रिपीट हो रहा है तो हम इसको क्या लिख दें, इसके ऊपर एक बार बना देंगे। वो बार क्या सिम्बलाइज करता है कि ये जो स्ट्रिंग है it is getting repeated. Okay, तो यहाँ पर एक ऐसा है, हमको यहाँ पर रिमाइंडर जीरो नहीं मिला तो ये क्या होने वाला है, this is going to be non terminating. पर यहाँ पर क्या है, a set of number are repeating itself, तो यहाँ पर क्या है, this is also recurring.
ठीक है, non terminating recurring decimal expansion. तो सेकेंड वाले क्वेश्चन का क्या आंसर है? पहली बात तो वो एक उसका जो वैल्यू आता है वो होता है 0.09 बार, और उसका डेसिमल एक्सपेंशन किस फॉर्म का है? Non terminating but recurring decimal expansion. अब हम करते हैं question number 3। So question number 3 में हमको एक मिक्स्ड फ्रैक्शन दिया है, तो पहले हम उसको कन्वर्ट करते हैं तो नॉर्मल फ्रैक्शन। तो यहाँ पर क्या है 4 और यहाँ पे 1/8। तो वो किस तरीके से हम लोग कन्वर्ट करेंगे, we will multiply 8 by 4, so 8 4 ज़ा 32 और उसको फिर ऐड कर देंगे न्यूमरेटर से जो कि 1 है। So 32 plus 1 will be 33 by 8, ठीक है। सो हमारा 4 1 by 8 is equals to 33 1/8। अब 33 को हम 8 से डिवाइड करेंगे, देखते हैं कि हमको क्या क्वोशेंट मिलता है, रिमाइंडर कितना आता है। सो 33 को 8 से डिवाइड करना है। नाउ यहाँ पे 8 4 ज़ा 32, 1 आ गया तो यहाँ पॉइंट लगाएंगे, इधर एक जीरो आ जाएगा वापस, यहाँ पे 8 1 ज़ा 8, इधर आ गया 2, एक यहाँ पे जीरो लगाएंगे तो ये हो जाएगा 8 2 ज़ा 16, यहाँ पे आ गया 4, एक जीरो लगाएंगे, 8 5 ज़ा 40, ठीक है। तो माइनस करने पे हमको क्या मिल गया, रिमाइंडर यहाँ पे आ जाता है 0, तो इसका वैल्यू हमको क्या मिलता है 4.125, ये हमको वैल्यू मिला। एंड दिस, क्योंकि रिमाइंडर 0 है मतलब this is a terminating decimal expansion. तो थर्ड क्वेश्चन का क्या है decimal form, it is terminating decimal expansion. तो यहाँ पे हम तीन क्वेश्चन कर चुके हैं, अब आगे क्वेश्चन देखते हैं। तो अभी हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, दैट इज 3/13। यहाँ पर भी हमको सेम चीज़ करनी है, we have to divide 3/13 और उसके बाद में जो भी उसका क्वोशंट आता है उसके हिसाब से हमको उसका सोल्यूशन मिलेगा। तो डिवाइड करके देखते हैं यहाँ पे। सो हमारा अगला क्वेश्चन है 3/13, इसका वैल्यू क्या आता है वो हम लोग देख लेते हैं। सो यहाँ पे हम डिवाइड करेंगे 3 को 13 से, तो यहाँ पे हो जाएगा ये जीरो पॉइंट लगाएंगे पहले, पहले तो 13 0 ज़ा 0, 3 नीचे आ जाएगा, पॉइंट लगाने की वजह से ये हो जाएगा 30। सो नाउ 13 2 ज़ा 26, यहाँ पे आएगा माइनस करने पे 4, क्योंकि पॉइंट ऑलरेडी लगा चुके हैं तो यहाँ पे एक 0। नाउ 13 3 ज़ा 39, यहाँ पे आ जाएगा एक 1, यहाँ पे लगा देंगे 0। नाउ 13 0 ज़ा 0, ये 10 आ जाएगा नीचे, ये हो जाएगा 100। नाउ 13 7 ज़ा 91, तो इसको माइनस करेंगे हमको मिल जाएगा 9, ये हो जाएगा 0। अब 13 6 ज़ा सेवेंटी एट, इसको माइनस करने पे हमको मिलेगा ट्वेल्व, तो यहाँ पे लगा देंगे एक ज़ीरो, तो ये बन जाता है वन ट्वेंटी, इसको यहाँ लिख लेते हैं। नाउ थर्टीन नाइन ज़ा वन वन सेवन, माइनस करने पे हमको मिलता है थ्री। अब देखिए हमने शुरुआत की थी थ्री से, शुरुआत की थी हमने थ्री से, हमको वापस मिल चुका है थ्री एज अ रिमाइंडर। मतलब अब जो ये सेम सेट ऑफ डिवीजन हमने किया था वो वापस रिपीट होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर अब क्या होने वाला है, ये जो नंबर है, ये सेम, ये जो स्ट्रिंग है ये वापस रिपीट होने वाली है। तो यहाँ पे थ्री अपॉन थर्टीन की वैल्यू क्या मिलती है हमको, zero point two three zero seven six nine, okay. And इसके ऊपर बार लगाएंगे क्योंकि ये same set of numbers repeat होने वाले हैं। इसका मतलब क्या है कि थ्री अपॉन थर्टीन किस Decimal Expansion के फॉर्म में है, this is non terminating but recurring decimal expansion, ठीक है। ये हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमको पूछा गया है टू अपॉन इलेवन, ठीक है। तो टू अपॉन इलेवन क्या करेंगे, वापस से डिवाइड करेंगे टू अपॉन इलेवन। यहाँ पे हम लोग जल्दी से इसको कर लेते हैं डिवाइड। सो यहाँ पे इलेवन जीरो सा जीरो आ जाएगा, टू नीचे पॉइंट लगाएंगे, यहाँ पे एक जीरो आ जाएगा, इलेवन वन ज़ा इलेवन, माइनस करने पे आ जाएगा नाइन, ये हो जाएगा इधर। नाउ इलेवन एट ज़ा एटी एट, ये हो जाएगा माइनस करने पे टू। अब देख रहे हैं शुरू हमने टू से किया था, वापस टू आ गया है रिमाइंडर में, इसका मतलब अब ये same set of numbers repeat होंगे। तो इसका मतलब यहाँ पे वन एट के ऊपर आ जाएगा बार। तो यहाँ पे टू अपॉन इलेवन क्या होता है, जीरो पॉइंट वन एट, और वन एट के ऊपर आएगा बार। ये भी सेम है, this is non terminating recurring decimal expansion, ठीक है। ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, this is also non terminating but recurring decimal expansion, okay. So यहाँ पे हम इसको इरेज कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, three twenty nine upon four hundred. यहाँ पे भी वही फटाफट हम लोग इसको डिवाइड कर लेते हैं, three twenty nine upon four hundred. तो फोर हंड्रेड से छोटा है थ्री ट्वेंटी नाइन, तो यहाँ पे फोर हंड्रेड जीरो ज़ा जीरो, इसको माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री ट्वेंटी नाइन, एक यहाँ पॉइंट लगा देंगे, यहाँ पे एक जीरो आ जाएगा। नाउ फोर हंड्रेड एट ज़ा थर्टी टू हंड्रेड, तो ये माइनस करेंगे, इसको माइनस करने पे हमको कितना मिलता है, नाइन्टी मिल जाएगा। अब क्योंकि वहाँ पे ऊपर पॉइंट है तो यहाँ पे एक जीरो ले लेते हैं। सो फोर हंड्रेड टू ज़ा एट हंड्रेड, तो इसको माइनस करने पर हमको क्या मिलेगा, हंड्रेड मिल जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग लगा लेंगे एक ज़ीरो। नाउ फोर हंड्रेड टू, टू ज़ा टू ज़ा कितना हो जाएगा, यहाँ पे वापस से हो जाएगा एट हंड्रेड, इसको हम करेंगे माइनस, यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, we will get two hundred, two hundred में एक ज़ीरो ऐड कर देंगे। उसके बाद में फोर हंड्रेड फाइव ज़ा कितना हो जाएगा, टू थाउजेंड, ठीक है। तो ये two thousand minus two thousand आएगा जीरो, रिमाइंडर हमको जीरो आ चुका है, इसका मतलब यहाँ पर कैसा है, टर्मिनेटिंग Decimal Expansion है, ठीक है। तो ये जो हमारा क्वेश्चन था सिक्स, तो उसका क्या होगा, it is a terminating Decimal Expansion. तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन हम लोग ने कर लिया है खत्म। Now let's move forward to question number two. Question number two में हमको क्या दिया गया है, you know that one upon seven equals to zero point one four two eight five seven bar. Can you predict what the decimal expansion of two upon seven, three upon seven, four upon seven, five upon seven, six upon seven are without actually doing the long division? If so, how? ठीक है, तो यहाँ पे हमको वन अपॉन सेवन का वैल्यू दे दिया गया है, हमको two upon seven, three upon seven, four upon seven, five upon seven, six upon seven तक का वैल्यूज फाइंड करना है without actually doing the long division. ठीक है, ये बहुत ही बेसिक है, यहाँ पे सिर्फ हमको मल्टीप्लाई करना है। तो कैसे करेंगे, हमको वन अपॉन सेवन का वैल्यू दे दिया है जो कि है zero point one four two eight five seven. ठीक है, यह हमारा वन अपॉन सेवन का वैल्यू है। तो अब हमको टू अपॉन सेवन फाइंड करना है, पर यहाँ पे हम लोग टू को सेवन से डिवाइड करने से मना किया है, तो हम फाइंड कर सकते हैं क्या, ज़रूर। इसको हम लोग लिख लेते हैं two into one upon seven, one upon seven का वैल्यू हमको पता है, so two into zero point one four two eight five seven bar. अब इसको टू से हम लोग मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, ये हो जाएगा वन कैरी, फाइव टू ज़ा टेन, यहाँ पे भी वन कैरी, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा सेवनटीन, वन कैरी, यहाँ पे टू टू ज़ा फोर, वो जो वन कैरी था वो प्लस वन हो जाएगा तो फाइव, फोर टू ज़ा एट, वन टू ज़ा टू। अब क्योंकि उस इन नंबर्स के वो बार था तो यहाँ पर भी वो बार आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमको टू अपॉन सेवन मिल गया without actually doing the long division. ठीक है, क्यों? क्योंकि हमको वन अपॉन सेवन का वैल्यू दिया गया था। अब जो आगे वाले जो हमको पूछे गए that is three upon seven से लेकर सिक्स अपॉन सेवन, वो आपका टास्क है। ठीक है, आप सभी को ये वीडियो एंड होने के बाद में वो जो चार हैं वो ट्राई करने हैं और कमेंट्स में उनके आंसर डालने हैं। ठीक है, I will check कि सभी लोगों के सेम आ रहे हैं कि नहीं। अगर सबके सेम आ रहे हैं मतलब यू आर करेक्ट। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, थ्री अपॉन सेवन में क्या करना है बता देता हूँ। तो ये हो जाएगा three into one upon seven, so three into zero point one four two eight five seven bar. तो आपको इस नंबर को थ्री से मल्टीप्लाई करना है और जो यहाँ पे रिजल्ट आएगा वो आपको कमेंट्स में बताना है। Same goes for four upon seven, five upon seven and six upon seven. ठीक है, तो ज़रूर कमेंट में इसको आप सॉल्व करके डालिए, I will check your answers. ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, that is question number three. तो यहाँ क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या दिया गया है, जो मैं आपको बता रहा था कि अगर हमको डेसिमल एक्सपेंडेड फॉर्म में दिया है तो हम उसको पी अपॉन क्यू के फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे, वो हमको सीखना है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, So express the following in the form of p by q where p and q are integers and q is not equal to 0. Basically rational का जो है फॉर्म p upon q में, उसमें हमको कन्वर्ट करना है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमको दिया गया है 0.6 बार, ठीक है। 0.6 बार का मतलब क्या होता है कि 0.6666 इस तरीके से बार बार रिपीट होने वाला है लगातार, ठीक है, बेहिसाब तरीके से। तो अब हम इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे इनटू p अपॉन क्यू का फॉर्म, वो हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही एक बेसिक चीज पहले मैं आपको बता दूं कि जब हमको ऐसा नॉन टर्मिनेटिंग फॉर्म दिया गया होता है जहाँ पे बार बना होता है ना, तो उस केस में आपको ऑब्जर्व करना है कि कितने number of digits are repeating themselves, वो जो स्ट्रिंग है वो कितने नंबर्स की है। तो हमारे फर्स्ट क्वेश्चन में वो स्ट्रिंग कितने नंबर्स की है, सिर्फ एक ही नंबर है, ठीक है। तो जब एक ही नंबर होगा then we will multiply by ten. Ten में कितने जीरोस है, वन, ठीक है। तो जब हमारा जो स्ट्रिंग है वो वन, एक डिजिट की होगी तो हम लोग किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से। जब वो स्ट्रिंग टू डिजिट्स की होगी तो हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, हंड्रेड से। जब वो स्ट्रिंग थ्री डिजिट्स की होगी तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, किससे करेंगे, थाउजेंड से, एंड सो ऑन, ठीक है। तो देख लेते हैं अभी इस केस में 0.6 हमारा है नंबर, तो यहाँ पे क्योंकि एक ही डिजिट रिपीट हो रहा है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मल्टीप्लाइंग। पहले तो हम इसको ले लेते हैं x, कि x इक्वल्स टू जो हमारा नंबर है p अपॉन क्यू के फॉर्म में उसको x ले लेते हैं। तो x इक्वल्स टू 0.6 बार, तो अब क्या करेंगे, multiplying both side by ten, ten से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये हो जाएगा टेन एक्स इक्वल्स टू, अब जब हम लोग इस नंबर को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, ये जो डेसिमल पॉइंट यहाँ पे है वो यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, यहाँ शिफ्ट हो जाएगा तो सिक्स पॉइंट सिक्स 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 लगातार वापस चलता रहेगा, तो ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स बार, ठीक है। मल्टीप्लाई करने पे टेन से क्या मिलता है हमको, सिक्स पॉइंट सिक्स बार। अब ये जो था हमारा, हम इसको ले लेते हैं इक्वेशन वन, इसको ले लेते हैं इक्वेशन टू, ओके। तो अब हमको क्या करना है नेक्स्ट स्टेप में, we have to subtract one from two, ठीक है। टू में से वन को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ten x equals to six point six bar minus x equals to zero point six bar, ठीक है। अब इसको हम लोग किस तरीके से लिख सकते हैं, we can also write this as six plus zero point six bar और यहाँ पे zero plus zero point six bar, ठीक है। जब इसको हम सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये साइंस हो जाएंगे चेंज। अब देखते हैं जीरो पॉइंट सिक्स बार यहाँ पे हो जाएगा कैंसिल, सिक्स माइनस जीरो कितना होता है six, ten x minus x कितना हो जाएगा नाइन एक्स, ठीक है। So nine x equals to six, तो हमको एक्स का वैल्यू क्या मिल जाएगा, this will be six upon नाइन। अब क्योंकि आ, हम इसको और फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, किससे हो जाएगा, कॉमन फैक्टर क्या है यहाँ पे थ्री, सो थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो हमको x की वैल्यू क्या मिलती है, वी गेट x का वैल्यू टू अपॉन थ्री। सो अब हम लोग ने एक, जो हमारा नंबर था 0.6 बार उसको कन्वर्ट कर दिया है in the form of p upon q, where p and q both are integers and q का वैल्यू जीरो नहीं है, देयरफॉर हम लोगों ने इसको कन्वर्ट कर दिया in the form of p upon q। ठीक है, तो इस तरीके से इस टाइप के क्वेश्चन हमको सॉल्व करने हैं। अब आपको मैं अगला क्वेश्चन भी सॉल्व करके दिखाता हूँ। सो, जो अब अगला क्वेश्चन है वो है 0.47 बार। ठीक है, सिर्फ 7 के ऊपर बार है, 4 के ऊपर बार नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले तो हम क्या करेंगे x इक्वल्स टू 0.4 और 7 के यहाँ पे ऊपर बार है, इसका मतलब क्या होने वाला है, जो है 0.477777 और जो 7 है वो बार बार रिपीट होने वाला है। ठीक है, बट यहाँ पे केस सेम होगा, वो जो रिपीटिंग सेट ऑफ डिजिट्स वो वो कितना है, वो एक ही है। सो हम लोग किससे मल्टीप्लाई करेंगे बताइए, चैट में बताइए। हम लोग इसको मल्टीप्लाई करेंगे, multiplying multiplying both sides by किससे मल्टीप्लाई करेंगे, हाँ टेन से, क्योंकि एक ही नंबर बार बार रिपीट हो रहा है। तो टेन से मल्टीप्लाई करने पे हो जाएगा टेन एक्स इक्वल्स टू, अब यहाँ पे हम जब टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये शिफ्ट यहाँ पे होगा, तो ये हो जाएगा फोर पॉइंट सेवन बार मैं लिख सकता हूँ, पर यहाँ पे हमको दो डिजिट के फॉर्म में दिया गया था फोर देन सेवन बार, तो आप यहाँ भी फोर पॉइंट सेवन सेवन बार लिखिए, क्यों वो आपको मैं आपको बताता हूँ आगे किस तरीके से वो हेल्प करेगा। ठीक है, तो हमने लिख लिया यहाँ पे four point seven seven bar, meaning same है इसका अभी भी। ठीक है, तो ये लिख लिया, इसको हम ले लेते हैं इक्वेशन वन और इसको ले लेते हैं इक्वेशन टू। ठीक है, अब वापस वही सेम चीज, सब्सट्रैक्टिंग वन फ्रॉम टू, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ten x minus sorry ten x equals to ये हो जाएगा फोर पॉइंट सेवन सेवन बार और नीचे हो जाएगा x equals to zero point four seven bar, minus करना है। ठीक है, अब आप प्लस के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, बाय द वे हम लोग डायरेक्टली भी यहाँ पे कट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अब देखिए टेन एक्स माइनस एक्स तो यहाँ पे हो जाएगा नाइन एक्स इक्वल्स टू, अब यहाँ पे देखिए सेवन बार सेवन बार है, ठीक है, तो ये सेवन बार सेवन बार हम लोग यहाँ पे ये माइनस हो जाएगा। उसके बाद में सेवन माइनस फोर कितना होता है थ्री, यहाँ पॉइंट है, फोर माइनस जीरो कितना होता है फोर। अब हमको यहाँ पे क्या मिल रहा है कि nine x equals to four point three, so x को हम लोग कैसे लिख सकते हैं four point three upon nine. तो क्या ये करेक्ट है, आंसर मिल गया क्या? अभी तक नहीं मिला है। क्यों? क्योंकि p और q दोनों इंटीजर्स होने चाहिए, four point four point three is not an integer. तो उसको हम लोग इंटीजर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, we will multiply and divide by ten. ठीक है, सो x का वैल्यू क्या हो जाएगा, फोर पॉइंट थ्री इंटू टेन हो जाता है forty three and nine into ten हो जाता है नाइन्टी।
ठीक है, सेकंड क्वेश्चन हम लोग कर लिया p अपॉन q के फॉर्म में, where p and q are integers and q is not equals to zero. Okay, तो सेकंड वाला क्वेश्चन भी हो गया। अब बढ़ते हैं हम लोग थर्ड क्वेश्चन की तरफ। सो थर्ड क्वेश्चन हमको यहाँ पे क्या दिया गया है कि x equals to zero point zero zero one bar. ठीक है, अब यहाँ पे जो स्ट्रिंग है, ठीक है, उसका लेंथ कितना है, थ्री। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तीन digits are repeating themselves, so क्या है zero zero one, so zero point zero zero one zero zero one कैसे होगा ये zero point zero zero one zero zero one and so on, वो आप बार बार रिपीट होने वाला है। तो अब हम लोगों ने देखा था कि अभी यहाँ पे उसका जो लेंथ है वो थ्री है, तो हम लोग कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, we will multiply it by multiplying, है जी, बोथ साइड बाय किससे करेंगे, तीन जीरो आने चाहिए, तो यहाँ क्या हो जाएगा thousand. Okay, so thousand x equals to, इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई करने पे क्या होगा, पॉइंट तीन बार शिफ्ट होगा, वन टू एंड थ्री, तो ये क्या हो जाएगा one point zero zero one bar. Okay, तो इसको हम बोल देते हैं कि ये है हमारा वन और इसको हम बोल देते हैं ये है हमारा टू। ये जो पार्ट मैं लिख रहा हूँ ना, ये रफ, ये रफ है बस, ठीक है, वो आपको लिखना नहीं है सोल्यूशन में। तो ये हमको वन और टू मिल गया। ना वापस हम क्या करेंगे, सब्सट्रैक्टिंग, आप यहाँ लिख भी सकते हैं सब्सट्रैक्टिंग, यहाँ पे क्या करेंगे, वन को टू में सब्सट्रैक्ट कर लेंगे, तो ये हो जाएगा thousand x equals to one point zero zero one bar divided by हमारा जो नंबर था that is x equals to zero point zero zero one bar. इसको हम करेंगे माइनस, यहाँ पे zero point zero zero one bar है जो पॉइंट के बाद है उसको हम कर देते हैं cut. Thousand x minus x कितना हो जाएगा, नौ सौ निन्यानवे x equals to one minus zero is one. तो यहाँ पे x का वैल्यू क्या हो जाएगा, जो यहाँ पे ट्रिपल नाइन है उसको हम ट्रांसपोज करेंगे तो वो न्यूमरेटर से कहाँ पहुँच जाएगा, डिनोमिनेटर में। सो x का वैल्यू हमको मिल चुका है in the form of p by q where q is not equals to zero. तो ये है इसका p by q का रिप्रेजेंटेशन। तो चलिए अब करते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न क्या है देखते हैं। एक्सप्रेस 0.99 मतलब 0.9 bar in the form of p upon q. Are you surprised by your answer? With your teacher and classmates discuss why the answer makes sense. Okay ठीक है, देखते हैं। वापस वही सेम चीज करनी है, we have to convert this decimal into p upon q का फॉर्म, फ्रैक्शनल फॉर्म में उसको लेके आना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, x इक्वल्स टू क्या ले लेंगे, जो हमारा नंबर गिवन है that is zero point nine bar. Nine bar क्यों लिखा, क्योंकि नाइन है वो डिजिट जो बार बार रिपीट हो रहा है। नाउ एक ही डिजिट रिपीट हो रहा है तो multiplying बोथ साइड बाय किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से। तो ये हो जाएगा ten x equals to ten से मल्टीप्लाई करने पे हो जाएगा नाइन पॉइंट नाइन बार। ओके, इसको ले लिया भाई वन, इसको ले लिया भाई two. Now subtracting one from two. Okay, so यहाँ पे हम लिखेंगे टेन एक्स, टेन एक्स का वैल्यू कितना था नाइन पॉइंट नाइन बार, और minus x equals to zero point nine bar. Minus करने पे नाइन बार नाइन बार जो है वो कट हो जाएगा, nine minus zero is nine and ten x minus nine is also nine x. तो x का वैल्यू हमको क्या मिलता है, x equals to nine upon nine. Divide करेंगे x कितना आ जाएगा हमको वन। भाई साहब x हमको वन आ गया, बट x was also क्या था वो zero point nine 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 टाटा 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 टिल इन्फिनिटी चलते जा रहा है। तो ये नंबर वन कैसे आ गया भाई साहब, कैसे आ गया? क्योंकि 0.999 ये इतना जाके, ये जो नंबर है ये वन से इतना क्लोज है कि it is almost equals to one. ठीक है, तो हम ये चीज लिख सकते हैं दैट यहाँ पे जो रिजल्ट जो आया है वो इट इज करेक्ट, क्योंकि जो इन दोनों नंबर्स के जो डिफरेंस है ये बहुत ही ज़्यादा छोटा है। वो डिफरेंस ऑलमोस्ट कितना हो जाता है, वो हो जाता है zero point zero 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 zero, और एकदम एंड अगर इसका है जो कि नहीं है तो वो कितना होगा, एंड में आएगा वन। ठीक है, तो इनफाइनाइट जीरोस के बाद में एक वन आने वाला है, और पर वो कभी एंड हो ही नहीं रहा। ठीक है, तो जो डिफरेंस वो बहुत ही ज़्यादा छोटा है, तो 0.99 जो है नॉन टर्मिनेटिंग नंबर है it is almost equals to one. ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर चार। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ। ओके, तो यहाँ पे हम देखते हैं what can be the maximum number of digits in the repeating block of the digits in decimal expansion of one upon seventeen, perform the division to check your answer. तो ये मैं आपको बता चुका हूँ जो हम लोग स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन में एग्जांपल्स देखे थे वन अपॉन सेवन वाला, ठीक है, कि जो रिपीटिंग ब्लॉक्स होते हैं वो जो स्ट्रिंग होती है उसका लेंथ कभी भी हमारे डिवाइजर्स को डिवाइजर के ऊपर नहीं जा सकता। ठीक है, जैसे वहां पे हमारा नंबर सेवन था तो वो स्ट्रिंग कितनी थी, सिक्स डिजिट्स की थी। अब यहाँ पे हमारा डिवाइजर इज सेवनटीन, तो यहाँ पे अगर जो स्ट्रिंग है वो ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम केस में कितनी हो सकती है, सिक्सटीन। सिक्सटीन से ज्यादा बड़ी नहीं हो सकती है, छोटी भी हो सकती है बट सिक्सटीन से ज्यादा बड़ी नहीं हो सकती। ठीक है, तो अब हम लोग ये हम लोग ने बोल तो दिया हमारे थियरी के हिसाब से जो हमने देखा था ऑब्जर्वेशन के हिसाब से, अब हम इसको प्रैक्टिकली देखेंगे कि क्या ये सिक्सटीन से ज़्यादा जारी है कि नहीं। ठीक है, तो हम लोग चेक करते हैं कैसे, डिवाइड करके देखेंगे। तो यहाँ पे लेते हैं हमारा वन अपॉन सेवनटीन, इसका वैल्यू हमको फाइंड करना है। तो चलिए वन अपॉन सेवनटीन हम लोग डिवाइड करते हैं, सेवनटीन और यहाँ पे वन।
क्या लिख देते हैं यार, वन अपॉन सेवनटीन है, अब सेवनटीन अपॉन वन कर दिए। चलो यहाँ पे आएगा वन और बाहर आएगा सेवनटीन, ठीक है, हमारा डिवाइजर सेवनटीन है। चलिए देखते हैं, तो सेवनटीन जीरो ज़ा जीरो, माइनस करने पे कुछ नहीं होगा, तो ये वन ही होगा। यहाँ लगा देंगे पॉइंट, इधर आ जाएगा जीरो। अब भाई टेन भी सेवनटीन से छोटा है तो सेवनटीन जीरो ज़ा जीरो, ये टेन आ जाएगा नीचे, ये हो जाएगा, यहाँ पे एक जीरो ऐड करके हो जाएगा हंड्रेड। नाउ सेवनटीन फाइव सेवनटीन फाइव यहाँ पे होता है एटी फाइव। ओके, माइनस करने में हमको क्या मिलेगा फिफ्टीन, यहाँ पे एक जीरो ऐड करेंगे। अब इसके बाद सेवनटीन सेवनटीन एट ज़ा वन थर्टी सिक्स, ठीक है, तो यहाँ पे हमको होता है one fifty minus one thirty six, ये हो जाएगा four and ten that is fourteen, तो ये हो जाएगा वन फोर्टी। वापस वही सेवनटीन एट ज़ा वन थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे माइनस करेंगे तो हमको कितना मिलेगा फोर, एक जीरो लगा देंगे, ये हो जाएगा फोर्टी। नाउ सेवनटीन टू ज़ा कितना होता है बच्चों, होता है थर्टी फोर। नाउ माइनस करेंगे हमको मिलेगा इस यहाँ पे सिक्स, एक जीरो लगा देंगे। नाउ थर्टी फोर के बाद आता है सेवनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी वन, इसको हम करेंगे माइनस, कितना मिलेगा हमको यहाँ पे मिलता है sixty minus fifteen will be nine, यहाँ पे एक ज़ीरो लगा देंगे। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे बच्चों, नाउ नाइन्टी आया है, सो सेवनटीन फाइव ज़ा एटी फाइव, इसको हम करेंगे माइनस, क्या आता है ninety minus eighty five it is five. अब यहाँ पे एक ज़ीरो लगा देंगे, ठीक है, बेसिक यहाँ पे डिवीजन ही किए जा रहे हैं। नाउ अगला क्या होगा, सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर, इसको हम करेंगे माइनस, हमको क्या मिलेगा यहाँ पर, सो ये हमको मिलता है वन एंड सिक्स, ये हो जाएगा, यहाँ पे एक जीरो लगा देंगे तो ये हो जाएगा वन सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप करेंगे सेवनटीन नाइन ज़ा वन फिफ्टी थ्री, माइनस करेंगे क्या मिलेगा बच्चों सेवन, यहाँ पे वापस लगा देंगे जीरो। देखिए भाई साहब खत्म ही नहीं हो रहा है, चलते ही जा रहा है। तो अब देखते हैं यहाँ पे फाइव ज़ा एटी फाइव होता है, तो उससे एक छोटा दैट इज फोर ज़ा, सो ये हो जाएगा सिक्सटी एट, तो सेवेंटी माइनस सिक्सटी एट कितना हो जाता है टू, तो यहाँ पे एक और जीरो लगा देंगे। नाउ सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन, भाई साहब कब खत्म होगा, थ्री आ गया, यहाँ पे एक जीरो लगा देंगे थर्टी आ जाता है, तो यहाँ थर्टी लिख लेते हैं। सो वापस सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन, क्योंकि thirty four is greater than thirty, तो यहाँ पे यहाँ कितना हो जाएगा माइनस करने पे ये हो जाएगा थर्टीन, और यहाँ पे एक जीरो लगा देंगे। सो अब थर्टीन के बाद यहाँ पे आता है seventeen eighty five one nought two and one one nine, so ये हो जाएगा सेवन ज़ा सेवनटीन सेवन ज़ा वन वन नाइन, इसको करेंगे माइनस, हमको क्या मिलता है इलेवन मिलता है, इसमें लगा देंगे एक और ज़ीरो, सो सेवनटीन सिक्स ज़ा कितना होता है वन नॉट टू। अब कितना आएगा, इसको माइनस करने पे ये हो जाएगा एट, तो ये हो जाएगा, यहाँ पे एक ज़ीरो आ जाएगा। ये अब आएगा भाई कितना लंब-, बड़ा नंबर हो गया भाई, तो ये हो गया सेवनटीन फोर ज़ा, कितना होता है भाई सिक्सटी एट, ठीक है। सो एटी माइनस सिक्सटी एट करेंगे हमको कितना मिलता है, ट्वेल्व मिलता है। यहाँ पे लगा देंगे ज़ीरो, तो अब करेंगे सेवनटीन सेवन ज़ा one one nine, so one twenty minus one one nine कितना होता है वन। ओके, हम लोग ने स्टार्ट कहाँ से किया था भाई और बहनों, भाई और बहनों हम लोग ने वन से ही स्टार्ट किया था, राइट। इतना बड़ा डिवीजन करने के बाद वापस रिमाइंडर वन आ गया। इसका मतलब कि ये जो सेट ऑफ नंबर्स हैं, ये जो हमारी नंबर स्ट्रिंग है, ये क्या होने वाली है, this is going to repeat itself. ये तो हमको पहले से पता था, पर अब हम लोग देखते हैं कि वो स्ट्रिंग का लेंथ कितना है, ठीक है। हमने बोला है कि it is going to be, uh, maximum कितनी हो सकती है, वो हो सकती है सिक्सटीन, उससे बड़ी नहीं। तो अब देखते हैं five eight eight two three, uh, five two nine four one one seven six four and seven. भाई इसको यहाँ से हटा दे, ये हो गया बार। अब जरा काउंट करते हैं, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, ठीक है। तो ये होता है हमारा जो, अ, ऑब्जर्वेशन के हिसाब से हम लोगों ने बताया था कि sixteen is the maximum length of the string that is being repeated, तो वो हमारा करेक्ट है, ठीक है। हमको जो आया स्ट्रिंग जो कि बार बार रिपीट हो रहा है वो कितना है, सिक्सटीन, ठीक है। तो हमारा जो स्ट्रिंग होता है जो रिपीट हो रहा है वो कभी भी डिवाइजर से बड़ा नहीं हो सकता। ओके, अब हम बढ़ते हैं अगला question, that is question number six, ठीक है। So look at several examples of rational numbers in the form of p upon q, where p and q are integers with no common factors other than 1. Okay, ठीक है, इतना समझ गए। And having terminating decimal expansion. Okay, ठीक है। Can you guess what property q must satisfy? ये बाद में देखते हैं, पहले हम लोग को तीन ऐसे p upon q के एग्जाम्पल्स लिखने हैं जिसका टर्मिनेटिंग Decimal Expansion हमको मिलता है। तो पहले हम ले लेते हैं वन अपॉन टू, ओके, एक ले लेते हैं one upon five. One upon two कितना होता है, अ, ये होता है zero point five. One upon five कितना होता है, होता है ज़ीरो पॉइंट टू। और वन अपॉन टेन भी ले लेते हैं, टेन कितना होता है ज़ीरो पॉइंट वन, ठीक है। तीन, अ, अ, ले लिए हम लोग ने numbers in the form of p by q, where, अ, जो हमको डेसिमल एक्सपैंडेड फॉर्म मिलता है वो टर्मिनेटिंग है, as well as, uh, these are rational numbers, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग को क्या देखने मिलता है, क्या वो कंडीशन है हमारे क्यू की कि हमको एक termination terminating decimal expanded form मिलता है नंबर का, ठीक है। तो वो प्रॉपर्टी ये होती है, देखो यहाँ पर कि जो हमारा क्यू है, जब हम लोग उसका प्राइम फैक्टराइजेशन जब करेंगे, ठीक है, तो प्राइम फैक्टर्स हमको मिलने चाहिए in the form of two and five. तो वो जितने भी नंबर्स हैं जिनके प्राइम फैक्टर्स हमको टू एंड फाइव के फॉर्म में मिलते हैं, वो वो किस तरीके के नंबर में रिजल्ट करते हैं, वो रिजल्ट करते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपैंडेड फॉर्म वाले रिजल्ट्स में। तो जिस भी डिनोमिनेटर में हमको ऐसा मिलता है नंबर जिसके प्राइम फैक्टर्स टू एंड फाइव के फॉर्म में होते हैं, टू और फाइव के अलावा वहां पे कोई भी दूसरा नंबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो वो प्रॉपर्टी क्या है, two raise to n into five raise to n के फॉर्म में हमारा क्यू का वैल्यू होना चाहिए प्राइम फैक्टराइजेशन करने के बाद, ठीक है। इन दैट केस हमारा जो नंबर होता है वो कैसा होता है, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन वाला, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टू का अगर हम प्राइम फैक्टराइज करेंगे तो टू है, टू इंटू वन, और यहाँ पे क्या है फाइव इंटू वन, और ये क्या है टू इंटू फाइव इंटू वन। हम लोग वन कंसिडर नहीं करते हैं कभी भी। तो यहाँ पे क्या है, ये टू था, ये फाइव था, ये टू और फाइव था। चलिए फिफ्टीन का केस लेके देखते हैं। फिफ्टीन क्या होता है, ये होता है फाइव इंटू थ्री। तो भाई यहाँ पे फाइव तो है, ठीक है, टू नहीं है वो चलेगा, पर यहाँ पे क्योंकि थ्री भी इन्वॉल्व है इसीलिए क्या हो जाएगा ये ये क्या होगा, जब भी डिनोमिनेटर में फिफ्टीन होगा चाहे ऊपर कोई भी नंबर हो, तो हमारा जो रिजल्ट है वो क्या होगा, वहां पर टर्मिनेटिंग हमको नहीं मिलेगा, ठीक है। कब केस में, जब दोनों जो नंबर्स हम लोगों ने लिए उनके बीच में कॉमन फैक्टर वन के अलावा और कोई भी नहीं है, ठीक है। सो कॉमन फैक्टर सिर्फ वन हो सकता है। अगर आप बोलोगे सर थर्टी ले लेते हैं ऊपर और नीचे फिफ्टीन ले लेते हैं, तो भाई साहब ये केस नहीं, क्योंकि इन दोनों के बीच में कॉमन फैक्टर है वो क्या है, टू, ठीक है। अगर आप ले लेते हैं जैसे कि समझ लीजिए फोर एंड फिफ्टीन, ठीक है, फोर और फिफ्टीन के बीच में कोई कॉमन फैक्टर है नहीं है, तो इसका जो भी आप एक काम करिए, फोर अपॉन फिफ्टीन आपको ये टास्क देता हूँ मैं, फोर अपॉन फिफ्टीन को डिवाइड करिए, उसका एक चीज डेफिनेट है कि जो एक्सपैंडेड फॉर्म होगा वो टर्मिनेटिंग नहीं होगा। क्यों? क्योंकि फिफ्टीन जो है उसका प्राइम फैक्टराइजेशन कैसा होता है, फाइव इंटू थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री एक एक्स्ट्रा नंबर है, तो इसीलिए क्या होगा, कभी भी वो टर्मिनेटिंग नहीं होगा। समझ में आ गया आपको? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Next question is write three numbers whose decimal expansion are non terminating and non recurring, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री नंबर्स हम लोग क्या लिख सकते हैं, जैसे कि आप समझ लीजिए zero point one zero one, zero zero one, zero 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 one, so on. Terminate नहीं हो रहा है, क्या इसमें कुछ रिपीट हो रहा है? नहीं हो रहा। पहले वन जीरो वन है, फिर डबल जीरो वन है, फिर ट्रिपल जीरो वन है। तो यहाँ पे कोई भी सीक्वेंस या कोई सीरीज जो रिपीट हो रही है वो नहीं बनती। सो ये क्या है, एक इरेशनल नंबर है। ऐसे आप और लिख सकते हैं, क्या करिए, वन के यहाँ पे टू लिख दीजिए, ठीक है, फिर उसके बाद में थ्री, टू की जगह थ्री लिख दीजिए। बाय द वे हमको ये भी पता है कि नॉन परफेक्ट स्क्वायर जो नंबर्स होते हैं उनके जो स्क्वायर रूट्स होते हैं वो भी हमारे क्या होते हैं, इरेशनल नंबर्स होते हैं, तो आप वो भी लिख सकते हैं, जैसे कि root two, root three, root four तो परफेक्ट स्क्वायर है तो वो टू हो जाएगा, तो वो आप यहाँ पे नहीं इंक्लूड कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे पास एक और ऐसा इरेशनल नंबर है, वो एक हम लोगों ने उसको सिंबल दिया दैट इज पाई, तो आप पाई का भी वैल्यू यहाँ पे लिख सकते हैं। ये भी सारे क्या हैं, ये भी सारे यहाँ पे इरेशनल नंबर्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग तीन नंबर्स लिख लिए हैं, दैट इज जिनका decimal expansion non terminating and non recurring है। ये टाइप के नंबर्स क्या होते हैं, दीज आर इरेशनल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, question number eight, find three different irrational numbers between rational numbers five by seven and nine by eleven, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे हमको क्या करना है, हमको तीन इरेशनल नंबर्स फाइंड करने हैं between the rational numbers five by seven and nine by eleven. तो ऐसे क्वेश्चन हमको किस तरीके से सॉल्व करने हैं, सबसे पहले हमको फाइव अपॉन सेवन का डेसिमल एक्सपेंडेड फॉर्म में नंबर्स फाइंड करना है। तो यहाँ पे लिख देंगे फाइव अपॉन सेवन, इसका डेसिमल एक्सपेंडेड फॉर्म को पता करना है। उसके बाद हमको क्या है दूसरा नंबर नाइन अपॉन इलेवन, इन दोनों के हमको डेसिमल एक्सपेंडेड फॉर्म पता करने हैं। कैसे करेंगे, सिंपल डिवीजन। तो ये हो जाएगा फाइव को हमको सेवन से डिवाइड करना है, सो सेवन जीरो ज़ा जीरो, ये हो जाएगा फाइव, पॉइंट लगा देंगे, इधर लगा देंगे जीरो, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, यहाँ पे आएगा वन, यहाँ पे लगा देंगे एक जीरो, सो सेवन वन ज़ा सेवन, ये आ गया थ्री, एक यहाँ पे जीरो लगाया, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, माइनस करेंगे यहाँ पे आएगा टू, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, ये हो जाएगा वापस सिक्स, ठीक है। तो इस तरीके से चलता रहने वाला है, तो हम पूरा फिलहाल नहीं करेंगे। यहाँ पे हम लिख लेते हैं zero point seven one four two और यहाँ पे बहुत सारे नंबर्स आने वाले हैं और, ठीक है। अब हम लोग कर लेते हैं नाइन को इलेवन से divide, so nine divide by eleven. अब हमको इतना पता है कि ये नॉन टर्मिनेटिंग होने वाला है, क्योंकि इलेवन का जो प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं वो क्या आता है, इलेवन इंटू वन, तो वहाँ पे ना तो टू है ना ही वन है, ठीक है। तो it is going to be non terminating. तो देखते हैं इसको डिवाइड करके, सो इलेवन जीरो ज़ा जीरो, नाइन आ जाएगा नीचे, इसमें एक पॉइंट लगा के ऊपर यहाँ पे एक जीरो ले लेते हैं। सो इलेवन एट ज़ा एटी एट, इसको ले लेते हैं टू, यहाँ पे एक जीरो आ जाएगा, तो इलेवन वन ज़ा इलेवन आ गया नाइन। अब देखिए क्या हो गया, वापस नाइन आ गया है ना। सो अब इसको हम क्या करेंगे, आ, लिख लेते हैं zero point eight one eight one एंड सो ऑन। वो बार बार रिपीट होने वाला है अब, है ना, क्योंकि 9 वापस आ चुका है। तो हमको क्या करना है, इन दोनों डेसिमल नंबर्स के बीच में से ऐसे नंबर्स फाइंड करने हैं जो कि हमारे इरेशनल होने चाहिए। तो हम क्या करेंगे, वो होने चाहिए सेवन वन से बड़े एंड एट वन से छोटे, ठीक है। तो देखते हैं उनको हम लिख लेते हैं zero point seven two zero one zero zero one zero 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 one zero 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 one and so on, ठीक है। उसी तरीके से आप लिख सकते हैं seven five zero six zero zero three zero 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 one zero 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 eight so on, ठीक है। ये नंबर हो गया। उसके बाद लिख लेते हैं सर, आप कोई भी नंबर लिख सकते हैं, बस उसमें क्या होना चाहिए, कोई भी सेट ऑफ नंबर्स रिपीट नहीं होने चाहिए, ओके, सेम सीक्वेंस में। तो इसमें आप लिख सकते हैं eight zero zero four zero zero nine zero zero zero, क्या ले लेंगे, थ्री ले लेंगे, डॉट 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 डॉट, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नॉन टर्मिनेटिंग है as well as non recurring है। तो ये हमको दो नंबर्स के बीच में ऐसे नंबर्स हम लोग ने ढूंढ लिए जो कि क्या है, non terminating and non recurring, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं अगला प्रश्न, that is question number 9, and this is actually the last question of हमारा Exercise 1.3। तो ये हम लोग जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे हमको क्या करना है, ये जो गिवन नंबर्स हैं ये रैशनल है या इरेशनल है वो बताना है, क्वाइट सिंपल। तो पहला का जो क्वेश्चन दैट इज रूट 23। अब यहाँ पर root of any non perfect square number, 23 किसी का स्क्वायर है नहीं, इसका मतलब कि 23 is a non perfect square number. Root of कोई भी non perfect square number is always what, irrational, ठीक है। तो यहाँ पर जो पहला चीज है ये हमारा क्या हो गया, रूट 23 इज इरेशनल। अगला क्वेश्चन देखते हैं 225 का स्क्वायर रूट। तो यहाँ पे 225 क्या किसी नंबर का स्क्वायर होता है? डेफिनेटली 15 का, 15 15 जा 225। तो यहाँ पर जो सेकेंड है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स के square root are always rational, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला है हमारा 0.3796। क्या हमको यहाँ पे डॉट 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 देखने मिल रहा है? नहीं, तो क्योंकि यहाँ पे ये नंबर जो है ये टर्मिनेटिंग है तो इसीलिए दिस इज रैशनल। हमको पता है कि रैशनल नंबर्स आर टर्मिनेटिंग, नहीं तो क्या नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग। ओके, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए 7.478 478 डॉट डॉट डॉट। सो यहाँ पे जो 478 जो टर्म है इट इज गेटिंग रिपीटेड, ठीक है। तो यहाँ पे this is non terminating but recurring, इसीलिए क्या हो जाएगा, रैशनल। अब ये जो अगला है हमारा यहाँ पर क्वेश्चन, ये क्या है, 1.101 001 0001 00001 एंड सो ऑन। यहाँ पे कोई सीरीज बन रही है? नहीं बन रही, ठीक है। साथ ही साथ ये नॉन टर्मिनेटिंग भी है, तो क्योंकि ये नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग है इसीलिए क्या हो जाएगा, इरेशनल।
सो 2, 3 एंड 4 हमारे रैशनल नंबर्स हैं एंड 1 एंड 5 हमारे क्या है, इरेशनल नंबर्स हैं। सो विथ दिस हमारा Exercise 1.3 हो जाता है खत्म। और अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले सेगमेंट जो कि है Pandit Ji Ka Gya वाला सेगमेंट। यहाँ पे मैं आपको कुछ एडिशनल चीज़ें बताता हूँ रिगार्डिंग आवर टॉपिक। सो आज हम लोग देखने वाले हैं पंडित जी के ज्ञान वाले सेगमेंट में क्या, द स्टोरी ऑफ ज़ीरो। तो जैसे हम लोग ज़ीरो नाम लेते हैं, मैंने पिछले वीडियो के चैट्स में देखा था, मैंने पूछा था कि किसने ज़ीरो इन्वेंट किया, तो भाई चैट्स में आर्यभट्टा जी का जो नाम है वो शुरू हो गया था, ठीक है। तो डेफिनेटली जो बहुत बड़ा योगदान है ज़ीरो का हमारे जो NUMBER SYSTEM में है, जिन्हों इंक्लूड करने का जो योगदान है वो हमारे आर्यभट्टा जी ने किया है। और जब उन्होंने ज़ीरो को एज अ डिजिट इंक्लूड किया था हमारे NUMBER SYSTEM में 10 बेस का जो है, तब उसका जो लिखने का तरीका था वो कुछ इस तरीके का था, एक डॉट के फॉर्म में उसको रिप्रेजेंट किया जाता था। पर क्या आपको पता है कि ज़ीरो का एग्जिस्टेंस इसके पहले से भी था, कि और भी कोई सिविलाइजेशन थी जिन्होंने ज़ीरो का जो है कंसेप्ट था, नथिंगनेस का कंसेप्ट, उसको अपनाया था? तो ज़रूर वो है। तो जो सबसे पहली सिविलाइजेशन थी जिन्होंने ज़ीरो का कंसेप्ट सोचा था उसके बारे में, वो थे बेबीलोन सिविलाइजेशन। और उस समय पे जो हमारा ज़ीरो है वो कुछ इस तरीके का दिखता था, ठीक है। दो लीव्स बना के हम लोग ज़ीरो को रिप्रेजेंट करते थे। हालांकि ज़ीरो को एज अ डिजिट अभी भी तक यूज़ नहीं किया गया था, उसको बस यूज़ किया गया था एज अ प्लेस होल्डर, ठीक है। इसके बाद में और काफ़ी ज़्यादा दूर एक अमेरिकन जो civilization, that is Mayan civilization, so वहाँ पर भी ज़ीरो को, ज़ीरो का एक सिंबल आया, दैट इज़ एक सीड के फॉर्म में। यहाँ पर भी उसको एज अ डिजिट रिकग्निशन नहीं मिली, एज अ प्लेस होल्डर ही अपनाया गया। उसके बाद में ड्यूरिंग द थर्ड सेंचुरी आर्यभट्टा जी ने ज़ीरो को एज अ डिजिट इंक्लूड किया और उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पर उसको uh, उसके ऊपर फर्दर डेवलपमेंट होनी शुरू हुई। उनके बाद में एक और काफ़ी बड़े मैथमेटिशियन है, दैट इज ब्रह्मगुप्ता जी। इन्होंने ज़ीरो के ऑपरेशंस के बारे में खोज की कि अगर हम लोग किसी भी नंबर में ज़ीरो को ऐड करते हैं तो वो नंबर चेंज नहीं होता, किसी भी नंबर से ज़ीरो को सब्सट्रैक्ट करते हैं तब भी वो नंबर चेंज नहीं होता। हालांकि जब ज़ीरो को किसी नंबर से मल्टीप्लाई किया जाता है तो वो नंबर ज़ीरो हो जाता है। इस तरीके के जो ऑपरेशंस हैं वो ब्रह्मगुप्ता जी ने किए और अपने एक बुक में दैट इज ब्रह्मस्फुटा सिद्धांता में उनको इंक्लूड किया गया, ठीक है। इसके बाद में जो हमारा इंडिया का जो था, ये जो ज़ीरो का कॉन्सेप्ट और जो हमारा NUMBER SYSTEM का कॉन्सेप्ट था वो पूरे वर्ल्ड में फैला। कैसे? मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, पहले चाइना गया, चाइना के थ्रू कुछ मर्चेंट्स के थ्रू ये पहुंचा एक पर्शियन मैथमेटिशियन के पास में जो थे हमारे मोहम्मद इब्न अहमद अल ख्वारिज्मी। इनका बहुत बड़ा योगदान था आज का जो मॉडर्न NUMBER SYSTEM है उसमें, ठीक है। इन्होंने वो इंडियन सिस्टम से उठाया ज़रूर था, पिकअप ज़रूर किया था, पर काफ़ी ज़्यादा उसमें और चीज़ें ऐड करके इन्होंने उसको यूरोपियन कंट्रीज़ में पहुंचाया। लास्ट वीडियो में आपने देखा था कि 1 2 3 4 5 6 7 8 9 को किस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है, वो भी इन्हीं की देन है, ठीक है। सो इन दी एंड आज का जो हमारा ज़ीरो है वो दिखता है कुछ इस तरीके का, और जो हमारे अल ख्वारिज्मी जी हैं मैथमेटिशियन फ्रॉम पर्शिया, उन्होंने इस चीज़ का जो है आगे काम किया था, ठीक है। सो यही है story of zero. I hope आप सभी को ये सेगमेंट पसंद आया हो। आज हम लोगों ने कवर कर लिया Exercise 1.3 और समझ लिया है decimal expansion of real numbers, ठीक है। आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आई है। अगर पसंद आई तो डेफिनेटली लाइक करिए, कमेंट करके मैंने जो भी आपको आज टास्क दिए हैं वो ज़रूर से कमेंट करिए, और इसी के साथ ये वीडियो करते हैं ख़त्म। मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल then bye bye.